कर दोस्तों मैं आपका दोस्त एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूटूब चैनल जिसका नाम है साहिता के आपको पता चल गया होगा कि आज का ये जो वीडियो है हम एक अपना जो लेटेस्ट मशीन हमने जो बनाई है उसके बारे में ये वीडियो है और बहुत सारे हमारे जो दोस्त है वो हमसे बता दे थे कि वो जस्ट अभी कॉलेज से पास आउट हुए हैं या कुछ हमारे ऐसे म इसके उपर अब प्रिंट कर सकते हो जाए वह नाइलन हो ट्राइफिट्स हो सारी टी शट्स आप इस पर में जो बैग आते हैं यानि या बहुत सारे जो स्टेट्स हैं उन्होंने अपने स्टेट में प्लास्टिक बैन किया हुआ है तो कपड़े के जो भी बैग साथे हैं वो आप इस पे प्रिंट कर सकते हो पेपर आप इस पे प्रिंट कर सकते हो तो दोस्तों वो जो हमारी मशीन है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो जो हमारी मशीन है उसका जो दाम है वो हमने रखा है सिर्फ और सिर्फ 15,000 रुपए जी हां दोस्तों सिर्फ वो मशीन आपक स्टेशन फोर कलर की मशीन है इसके पहले भी वीडियो में आप लोग ने देखा होगा ये मशीन ठीक ऐसी मशीन हम आपको लाइटर वर्जन में पंदरा हजार रुपए में आपको बना के दे रहे हैं जो भी जी एस्टेन ट्रांस्पोटेशन होता है वो इसमें अलग होता है यानि ये मशीन का जो रेट है वो हमने पंदरा हजार रुपए रखा है आपके बजट में रखा है और इसकी हमने प्री बुकिंग चालू भी कर दी है तो अगर आप ये बिजनस चालू करना चाहते हैं तो जरूर आप आईए और हमसे कॉंटेक्ट करिए आपको ये मशीन क के साथ में हम पूरी ट्रेनिंग आपको फ्री में देंगे फ्री में जी हाँ दोस्तों को ट्रेनिंग का कोई भी पैसे नहीं लिये जाते हैं पूरी ट्रेनिंग आपको फ्री में दी जाती है एक दिन का पूरा ट्रेनिंग सेशन होता है विद प्रैक्टिकल आपको ये ट्र यह जो हम लूग पर फ्रेम लगाते हैं लगार यहाँ पर बरहें आपको प्रीशिट घर स्वीक, ीह प्रिंच को प्रगी को आ अचल बूस्वर हुएव ज जी है और और यह जो स्कुिजी है यह squeezy से हमको इसके उपर color डालके हमको rub करना पड़ता है तो यह सारी चीजे आपको भी training में बताई जाएंगी training में आपको basic जो basic training होती है कि कौन-कौन से आपको इसमें tools लगेंगे और basic designing आपको कैसे लेनी है क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारे हमारे दोस्त होते हैं जिनको पता नहीं होता है कि Google से हमें download कैसे करना है और basic design कैसे निकालनी है तो वो आपको एक explanation बताया जाता है कि कैसे आपको करना है उसके बाद में exposing इसमें exposing हमें करना पड़ता है तो exposing कैसे किया जाता है यह हमारा जो स्क्रीन है आप जो देख रहे हैं इसको स्क्रीन बनने के बाद वॉशिंग कैसे किया जाता है वो आपको इसकी बारे में इसकी जानकरी दी जाती है जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ जैसे यह बनाया हुआ है एक डिजाइन तो यह कैसे बनाया जाता है इसके उपर कैसे इसको वॉश किया जाता है यह सारी जो टेकनिक है आपको ट्रेनिंग में बताई जाती है फ्री ओफ कॉस्ट बताई जाती है तो एक दिन का पूरा सेशन लिया जाता है पूरा सेशन आपक पूरा सिखाया जाता है उसके बाद इसके अंदर आपको यह बताया जाता है कि कौन-कौन सा material आपको कहां से लेना है आपके area में से कहीं भी अगर आपको इंडिया के कहीं भी किसी भी पार्ट में रहते हों तो कहां से आपको material अच्छे दामों पर मिलेगा वह आपको contact point कराय जाता है इंक में मिलाने वाली कौन-कौन से चीजे आती है जो आपको इंक प्रिंट करने में बहुत मदद करती है वो सारी चीजे आपको यहां पे बताई जाती है कितने इंच की स्क्वीजी आती है आपको कोटर कहां से इस्तेमाल करना है लेना है वो सारी चीजे आपको ट्र आनना है तो comment section में जरूर लिखिएगा मैं आपको वहाँ पर reply दूँगा तो आज की वीडियो में बस दोस्तो इतना ही था जैहिन